हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sleepy Classes में। तो आज के प्रीमिक्स में जो पांच क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे ज्योग्राफी से रिलेटेड रहेंगे, कुछ आपके करंट अफेयर्स से रिलेटेड टॉपिक रहेंगे जिसमें से हम स्टैटिक क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, किस तरीके से आप इन तरीके के टॉपिक्स को लिंक कर सकते हैं अपने सिलेबस के साथ। साथ के साथ कुछ हम यहाँ पर स्टैटिक पोर्शन भी डिस्कस करेंगे इन पांच क्वेश्चंस में। तो आइए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, तीन सीज के नाम दिए गए हैं, अरेंज कीजिए इसे साउथ टू नॉर्थ डायरेक्शन में, मतलब इस तरीके से आपको अरेंज करने को यहाँ कहा गया है। तीन ऑप्शंस हैं, चार कोड्स आपको यहाँ प्रोवाइड किए गए हैं। पहले में बात हो रही है सुलू सी के बारे में, बंदा सी एंड सेलेबस सी, तीन ऑप्शंस हैं। तो रिसेंटली ही हमारा टू मिनट सीरीज जो ज्योग्राफी का कंपोनेंट कवर कर रहे हैं वहाँ, उसमें आपके मैप बेस्ड सीरीज शुरू की गई है। तो उस आधार पर आपके लिए इस तरीके के क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है प्रैक्टिस करना। थोड़ा सोचिए इसके बारे में, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर हम डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो यहाँ पर आपकी करेक्ट ऑप्शन है सी ऑप्शन टू थ्री वन कि सबसे साउथ में आपका बंदा सी आएगा, फिर आपका थर्ड में सेलेबस सी आएगा और फर्स्ट आपका यहाँ पर सबसे नॉर्थ में आपका सुलू सी आएगा। ठीक है जी, प्रोनाउंसिएशन थोड़ी गलत हो सकती है। तो फैक्चुअल नेचर का क्वेश्चन था, टू मिनट ज्योग्राफी सीरीज में हमारा कवर हुआ, आप यहाँ देख सकते हैं, लिंक आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो बेसिकली ये जितने भी इस तरीके की सीज हैं, वाटर बॉडीज हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती हैं। UPSC किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछ लेता है, और जैसे कि हमारे ये डेली Initiatives में भी कवर हो रहा है, हमारे टू मिनट सीरीज में ज्योग्राफी में पर्टिकुलरली आपके मैप बेस्ड क्वेश्चन ही कवर हो रहे हैं। जैसे कि आज आपके इंपॉर्टेंट आइलैंड्स के बारे में बात हुई है जो कि न्यूज़ में थे, तो पिछले वीक आपके वॉल्केनोज के बारे में बात हुई है, तो उनकी लोकेशन कहाँ लाई करती है, किस तरीके से आपको मैप बेस्ड क्वेश्चन आ सकते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ठीक है जी, तो इससे रिलेटेड नेसेसरी डिटेल्स आपको यहाँ पर प्रोवाइड की गई हैं, जो जो रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन है, जिस तरीके से अगर आपको क्वेश्चन और भी पूछा जाए, बट मोस्टली आप यहाँ पर इस तरीके के क्वेश्चंस एक्सपेक्ट कर सकते हैं जो कि डायरेक्टली आपको मैप बेस्ड आएंगे। मैप में ही देख लेते हैं, सुलू सी आपके नॉर्थ में आ गई सबसे, फिर आपका सेलेबस सी आ गई मिडिल में, and then comes your Banda sea. ठीक है जी, तो इस तरीके के क्वेश्चंस प्रैक्टिस कीजिए, मैप पढ़ते रहिए टाइम एंड अगेन। पहले भी आपको काफ़ी बार कहा गया है, जहाँ पर भी आपका इस तरीके का आपने युद्ध स्थल तैयार किया है अपने कमरे में, आपका एक स्टडी टेबल होगा जहाँ आप डेली बैठ के पढ़ रहे होंगे, तो सामने एक मैप ज़रूर लगाइए और डेली उस पर कुछ ना कुछ चीज़ें रिवाइज करते रहिए। जो जो आपको इंपॉर्टेंट लगता है उसे वहाँ मार्क कर लीजिए, स्टिकी नोट्स का यूज़ कीजिए। ठीक है जी, सिंपल सा क्वेश्चन था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बात हो रही है प्लेसर डिपॉजिट्स के बारे में।
दो स्टेटमेंट्स यहाँ पर दी गई हैं, पूछा जा रहा है इनमें से कौन कौन सी करेक्ट हैं। चार कोड्स आपको प्रोवाइड किए गए हैं। पहले में कह रहे हैं प्लेसर के बारे में कि अक्यूमुलेशन ऑफ वैल्यूएबल मिनरल्स है जो कि फॉर्म होती है by the gravity separation from the specific source rock during the sedimentary process. Second में कह रहे हैं गोल्ड हो गया, डायमंड हो गया, प्लेटिनियम हो गया, ये जितने भी आपके ग्रुप मेटल्स हैं बेसिकली आपके माइन किए जाते हैं प्लेसर डिपॉजिट से ही। तो एक तरीके से फैक्चुअल और कंसेप्चुअल दोनों तरीके का क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है, थोड़ा सोचिए इसके बारे में, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर हम डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो बेसिकली यहाँ पर आपकी दोनों ही स्टेटमेंट्स बिल्कुल करेक्ट हैं। तो 29 और आपका 30 जुलाई का जो डीएनडी था, लिंक आपको यहाँ प्रोवाइड कर दिया जाएगा, उसी में ही इससे रिलेटेड बात हुई थी। क्या बात हुई थी अगर हम बात करें पर्टिकुलरली कि जो हमारा जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है उन्होंने प्रोवाइड किया एक valuable information pertaining to the gold reserves in India. अब पहली बात, अगर आपने इकोनॉमी के कंसेप्ट में बात की हो कि इंडिया का जो आरबीआई है वो काफ़ी ज़्यादा गोल्ड भी खरीद रहा है, रीजन सारे आपके वहाँ डिस्कस किए थे, ज़रूर उसे जाके देखिए। तो उसी तरीके से गोल्ड की माइनिंग से रिलेटेड उसके रिजर्व्स कहाँ कहाँ हैं उस पर भी सरकार काफ़ी एक्टिवली यहाँ पर काम कर रही है। ठीक है जी, तो बात करें इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के बारे में, प्लेसर डिपॉजिट्स के बारे में आपको बता ही दिया गया है, कॉम्बिनेशन की जाती है इसमें आपके वैल्यूएबल मिनरल्स की जो कि ग्रेविटी सेपरेशन के चलते वहाँ पर तैयार होते हैं, यहाँ पर बनते हैं from a specific source rock की एक पर्टिकुलर सोर्स रॉक रहेगी और जब उसकी सेडिमेंट्री प्रोसेस रहेगी तो वहीं पर वो तैयार होंगे। तो इस प्रोसेस के चलते जो आपके प्लेसर डिपॉजिट्स यहाँ पर बनते हैं तो इससे काफ़ी कमर्शियल माइनिंग भी की जाती है। कौन कौन से इस तरीके के हम कह सकते हैं सब्सटेंसेस हैं कि डायमंड्स हो गए, गोल्ड हो गए, गार्नेट हो गया, आयरन हो गया, प्लेटिनम ग्रुप मेटल्स हो गए, तो ये सभी चीज़ें आपके इस पर्टिकुलर प्लेसर डिपॉजिट से ही माइन किए जाते हैं। तो इसमें आपके एलुवियम के भी आते हैं, ठीक है जी, फिर आपके बीच प्लेसर्स भी आते हैं कुछ, फिर आपके एओलियन प्लेसर्स भी आते हैं, पेलियो प्लेसर्स भी आते हैं। तो ये कुछ कुछ कैटेगरीज हैं इनकी, ठीक है जी। फिर हमने आपके करंट अफेयर रिलेटेड इन्फॉर्मेशन भी आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर दी कि यहाँ पर जो एस्टिमेशन लगाया गया है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा कि उन्होंने यहाँ पर वैल्यूएबल डेटा प्रोवाइड किया है, तो ये आपका डीएनडी में भी कवर हुआ है, इसको ज़रूर वहाँ जाके देखिए। और साथ के साथ जो हमारा सिलेबस है prelims, जहाँ हम पर्टिकुलरली मेंस की भी बात करें तो वहाँ पर जो हमारे रिसोर्सेज हैं अवेलेबल, नेचुरल रिसोर्सेज हैं अवेलेबल, और क्या क्या उनकी लोकेशंस हैं, कौन कौन सी हम कह सकते हैं पर्टिकुलर स्टेट्स हैं जिनके पास एक पर्टिकुलर रिसोर्स बहुत ज़्यादा अवेलेबल है, तो ये सारा ही डेटा वैसे तो हमारा एनसीईआरटी में ही कवर्ड है, बट साथ के साथ जो आपके day to day current affairs भी आ रहे हैं उस पर्टिकुलर डेटा से रिलेटेड, तो उसे भी अपने नोट्स में इनकलकेट कीजिए, ताकि अगर आपको directly straight forward fact based question भी आए किसी एक पर्टिकुलर रिसोर्स से रिलेटेड कि ये रिसोर्स का नाम है, अब बताइए ये आपके कौन से स्टेट में अवेलेबल है। तो इसी तरीके से गोल्ड के बारे में ही बात करें, सबसे ज़्यादा जो आपके लार्जेस्ट रिजर्व्स हैं गोल्ड ओर्स के वो आपके लोकेटेड हैं बिहार में 44%, फॉलोड बाय राजस्थान 25%, कर्नाटका 21%, वेस्ट बंगाल आपका 3% है, आंध्र प्रदेश 3% और झारखंड आपका 2% है। बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको अरेंज करने के लिए भी आ सकता है इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ऑर्डर में। आप बताइए कि गोल्ड के जो आपके ओर्स हैं उसके जो रिजर्व्स की क्वांटिटी है वो सबसे ज़्यादा कहाँ पर है।
From increasing to decreasing order, किसी भी तरीके से क्वेश्चन आ सकता है। आपको अपने डेटा और फैक्ट्स क्लियर रखने हैं ताकि अगर आपको कोई भी क्वेश्चन आए तो आप इजीली ऐसे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकें। ठीक है जी, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं जहां पर बात हो रही है नॉर्थ ईस्ट इंडिया की ज्योग्राफी से रिलेटेड। दो स्टेटमेंट्स आपको यहाँ दी गई हैं, पूछा जा रहा है इनमें से कौन कौन सी करेक्ट हैं। चार कोड्स आपको यहाँ प्रोवाइड किए गए हैं। पहले में बात हो रही है बेथलिन चिप के बारे में, ठीक है जी, कि ये हाईएस्ट पीक है त्रिपुरा की। सेकंड कह रहे हैं जो स्टेट है, बेसिकली त्रिपुरा जो स्टेट है उसका ट्रॉपिकल मानसून क्लाइमेट है और इसे डेजिग्नेशन दी गई है ए डब्ल्यू के द्वारा under the Koppen climate classification. तो थोड़ा यहाँ पर आपसे हम कह सकते हैं टफ क्वेश्चन, अगर आपको कॉपन क्लाइमेट क्लासिफिकेशन के बारे में पता होगा तो आप इजीली इस क्वेश्चन को यहाँ सॉल्व कर सकते हैं। और साथ के साथ ये तो आपका स्ट्रेट फॉरवर्ड फैक्ट बेस्ड ही यहाँ पर नॉलेज टेस्ट करने के लिए स्टेटमेंट दी गई है, फर्स्ट स्टेटमेंट। ठीक है जी, पॉज कीजिए वीडियो, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर हम डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन का रिलेवेंस, कहाँ से आपसे पूछा गया है, क्या क्या इसमें आपको नेसेसरी इन्फॉर्मेशन पता होनी जरूरी है। तो देखिए यहाँ पर आपकी पहली स्टेटमेंट तो बिल्कुल करेक्ट है बेथलिन चिप के बारे में। आई होप प्रोनाउंसिएशन यहाँ पर करेक्ट हो, बेथलिन चिप ही कहते हैं वैसे तो, कि त्रिपुरा की हाईएस्ट पीक है। अब त्रिपुरा से रिलेटेड हमने रिसेंटली ही आपके एनवायरनमेंट के जो आपका प्रीमिक्स था पिछले हफ्ते का, उसमें बात की थी अगरवुड के बारे में। ठीक है जी, अब अगरवुड के चलते त्रिपुरा आपका दोबारा एक सोर्स ऑफ अट्रैक्शन बन गया कि ये दोबारा से एक बार लाइमलाइट में आ चुका है। तो इससे रिलेटेड जो जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं ज्योग्राफी से रिलेटेड आपको पता होने जरूरी हैं। ठीक है जी, तो वहीं से आपके लिए एनवायरनमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ का ज्योग्राफी का स्टैटिक क्वेश्चन तैयार किया गया है कि एनवायरनमेंट की न्यूज़ थी बट हमने क्वेश्चन यहाँ ज्योग्राफी का तैयार कर लिया है। ठीक है जी, बट जो सेकंड स्टेटमेंट है ये बेसिकली ट्रॉपिकल मानसून क्लाइमेट नहीं, ये आपका ट्रॉपिकल सवन्ना क्लाइमेट है। ठीक है जी, और डेजिग्नेशन बिल्कुल करेक्ट बताई गई है ए डब्ल्यू। अब आपका कॉपन क्लाइमेट क्लासिफिकेशन क्या है कि पहली बात तो जो हमने बात की बेथलिन चिप के बारे में, जिसे हम बालिन चिप या फिर थाई द्वार भी कहते हैं। ठीक है जी, हाईएस्ट पीक है ऑफ द जाम्पुई हिल्स जो कि आपका त्रिपुरा में लोकेटेड है। ठीक है जी, फिर बात करते हैं क्लॉप, ये आपका जो कॉपन क्लासिफिकेशन है, क्लाइमेट की जो क्लासिफिकेशन है, तो ये व्लादिमीर कॉपन एक जर्मन क्लाइमेटोलॉजिस्ट थे जिन्होंने ये डिटेल्ड क्लाइमेट क्लासिफिकेशन दी थी। ठीक है जी, पहली बार इस तरह की क्लासिफिकेशन आपकी 1918 में आई थी और उसे बार बार रिफाइन भी करते रहे, मॉडिफाई भी करते रहे, और जो लास्ट मॉडिफाइड वर्जन है इस क्लासिफिकेशन को हम कह सकते हैं 1936 का पब्लिश हुआ है। तो बेसिकली इसमें क्या किया गया है, पांच कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया गया है, जितने भी रीजन्स हैं उन्हें मेजर कैटेगरीज हैं A B C D E, और साथ के साथ इसमें बाकी सब कैटेगरीज भी डाल दी गई हैं। अब जैसे वहां पर ए डब्ल्यू के बारे में बात हुई तो आपका ट्रॉपिकल सवन्ना क्लाइमेट के लिए डेजिग्नेट किया गया है, तो उसी तरीके से आपका एक डिटेल्ड चार्ट है, आप कहीं पे भी ऑनलाइन सर्च करेंगे कॉपन क्लाइमेट क्लासिफिकेशन, आपको बहुत इजीली वो चार्ट मिल जाएगा। अब उस चार्ट की क्लासिफिकेशन किस तरीके से हुई है वो आपको पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी, कि कौन कौन से पर्टिकुलर हम कह सकते हैं टर्म को, जैसे यहाँ ए डब्ल्यू के बारे में बात हो रही थी कि कौन कौन से पर्टिकुलर टर्म को कौन कौन से क्लाइमेट के लिए डेजिग्नेट किया गया है। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन किसी भी तरीके से पूछा सकता है। और वैसे भी आपकी जो कॉपन क्लाइमेट क्लासिफिकेशन है काफ़ी ज़्यादा वाइडली एक्सेप्टेड क्लासिफिकेशन है वर्ल्ड वाइड, तो उस तरीके से भी ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। फिर जो हमने बात की त्रिपुरा के केस में कि आपका आपका त्रिपुरा लाइमलाइट में आ चुका है, इन्होंने अपनी यहाँ पर त्रिपुरा अगरवुड पॉलिसी यहाँ पर लॉन्च की है 2021 की, जो कि हम एनवायरनमेंट के प्रीमिक्स में भी डिस्कस कर चुके थे। तो इस तरीके से अगर कोई भी स्टेट आपका लाइमलाइट में आ रहा है तो जरूरी नहीं है कि उस पर्टिकुलर उसी इन्फॉर्मेशन के बेसिस आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा। आपको क्वेश्चन ज्योग्राफी से रिलेटेड पूछा जा सकता है, उससे रिलेटेड कोई हिस्ट्री का पॉइंट हो सकता है, वहां से भी पूछा जा सकता है। तो एक तरीके से आपको हर एक डोमेन की नॉलेज होना जरूरी है, ठीक है जी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, जहां पर बात हो रही है tributaries of Ganga and to be particular right bank tributaries, कि आपको बताना है इनमें से कौन कौन सी राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं। पांच ऑप्शंस आपको यहां दी गई हैं, गोमती, सन, पुनपुन, दामोदर एंड कोसी, ठीक है जी। करेक्ट ऑप्शन यहां पर आपको चूज करनी है, चार कोड्स आपको प्रोवाइड किए हैं। तो बहुत ही सिंपल सा फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन आपसे यहाँ पूछा गया है, थोड़ा सोचिए इसके बारे में, बहुत इजीली आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर हम डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो यहां पर आपकी करेक्ट ऑप्शन है सी ऑप्शन की सन, पुनपुन एंड दामोदर, ये आपकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं। बात करें गोमती और कोसी के बारे में तो ये आपकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं, ठीक है जी। अब देखिए जो गंगा है बहुत इंपॉर्टेंट है सरकार के लिए और उसी तरीके से आपके लिए भी इंपॉर्टेंट है, तो उससे रिलेटेड जो भी फैक्चुअल नॉलेज है आपको पता होनी बहुत ज़रूरी है। गंगा के बारे में बात करें, ट्रांसबाउंड्री आपकी रिवर है एशिया की हमारी, ठीक है जी, जो कि इंडिया और बांग्लादेश के थ्रू फ्लो करती है, बांग्लादेश के थ्रू आपका ये बे ऑफ बंगाल में ड्रेन कर जाती है। तो इससे रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है। साथ के साथ कौन कौन सी स्कीम्स इससे रिलेटेड लॉन्च की जा रही हैं। अब यहाँ पर आपको ज्योग्राफी कंपोनेंट भी कवर करना है गंगा से रिलेटेड, ठीक है जी, एनवायरनमेंट कंपोनेंट भी कवर करना है कि किस तरीके से इसका पॉल्यूशन लेवल बढ़ रहा है, घट रहा है, क्या जो हमारी पॉलिसीज लगाई जा रही हैं सरकार द्वारा वो इफेक्टिव हैं या नहीं। फिर आपका पॉलिटी का कंपोनेंट यहाँ पर क्या आएगा कि कौन कौन सी स्कीम्स लॉन्च की गई हैं। तो कोशिश कीजिए कि कोई भी अगर एक टॉपिक आप पकड़ते हैं, ठीक है जी, उसके बारे में पढ़ते हैं तो मल्टी डायमेंशनल अप्रोच रखिए, ठीक है जी। कोई भी एस्पेक्ट आपको वहां पर छोड़ना नहीं है, उससे रिलेटेड सारे ही नोट्स एक ही जगह कंसाइज करके बना लीजिए, ठीक है जी। तो बात हो रही थी यहाँ पे राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज के बारे में, तो मेजर लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज के बारे में पढ़ लेते हैं। गोमती रिवर होगी आपकी, फिर आपका घाघरा रिवर होगी, कोसी रिवर होगी। फिर राइट बैंक में आपकी जो जो ऑप्शंस में भी इंक्लूडेड थी यमुना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। तो जुलाई 2014 में ही सरकार ने इससे रिलेटेड आपका काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स भी लॉन्च किए गए, नमामि गंगे आपका उनमें से एक है। फिर उसके बाद 2017 में, मार्च 2017 में जो उत्तराखंड का हाई कोर्ट है तो उसे गंगा रिवर को एक लीगल पर्सन का स्टेटस दे दिया गया। तो ये जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं गंगा रिवर से रिलेटेड वो आपको पता होने जरूरी हैं। उम्मीद रखिए कि आपको इस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और पूछे भी गए हैं, ठीक है जी। तो काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन था, आई होप आपने इसको करेक्टली मार्क किया हो। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आज का लास्ट और फाइनल क्वेश्चन, जहां पर आपको दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं, चार ऑप्शंस दी गई हैं, पूछा जा रहा है इनमें से कौन कौन सी करेक्ट हैं। तो पहली स्टेटमेंट बात हो रही है कुरोशियो कोल्ड करंट के बारे में कि वो फ्लो करती है through the Bering Strait in the southerly direction and thus transports cold water of the Arctic Sea into the Pacific Ocean. Second में बात हो रही है जो आपके ओयाशियो करंट है, ठीक है जी, कि वो ओरिजिनेट करता है आपके आर्कटिक ओशन से और फ्लो करता है साउथवर्ड वाया बेरिंग सी। तो यहाँ पर दो स्टेटमेंट्स आपको दी गई हैं। अब अगर आपको इनके बारे में छोटी या थोड़ी बहुत भी नॉलेज पता होगी इन करंट्स के बारे में, बहुत सिंपल तरीके से आप इसे सॉल्व कर सकते हैं यहाँ पर। तो वीडियो पॉज कीजिए, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर हम डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो बेसिकली यहाँ पर आपकी सेकंड स्टेटमेंट ही कर, करेक्ट है, ठीक है जी, कि जो आपकी ओयाशियो करंट है बेसिकली वो आपका कोल्ड करंट है, कुरोशियो आपका बेसिकली वार्म करंट में कंसिडर किया जाता है। इसे हम डायरेक्टली इमेज से ही समझने की कोशिश करेंगे। ये रहा आपका कुरोशियो करंट, ठीक है जी, और ये रहा आपका ओयाशियो करंट। तो ये जो आपका पूरा सिस्टम है बहुत इंपॉर्टेंट है, जापान के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट माना जाता है। वहाँ के जो वेदर फिनोमिनाज हैं काफ़ी हद तक इस करंट तक, इस करंट पे निर्भर रहते हैं, ठीक है जी। तो फैक्चुअल नेचर का क्वेश्चन था, डिफिकल्टी लेवल हम इजी कह सकते हैं। अगर आपको इन करंट्स के बारे में पता होता है कि दोनों एक दूसरे के अपोजिट फ्लो करते हैं और एक इनमें से वार्म है एक इनमें से कोल्ड है, तो बहुत ईजिली यहाँ पर आप इस क्वेश्चन को यहाँ सॉल्व कर सकते थे, ठीक है जी। माफ़ी चाहूँगा। तो जैसे कि हमने बात की ओयाशियो कोल्ड करंट के बारे में, इसे हम क्यूरल कोल्ड करंट भी कहते हैं। ये आपका फ्लो करता है through the Bering Strait in the southerly direction और ट्रांसपोर्ट करता है जितने भी आपके आर्कटिक सी से जो कोल्ड वाटर है उसे पैसिफिक ओशन में लेके आता है। बहुत मेजर करंट है जापान के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और पैसिफिक ओशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। वहीं आपका कुरोशियो करंट सिस्टम भी है कि आपका जो कुरोशियन करंट है उसे हम ब्लैक या फिर जापान करंट या फिर हम ब्लैक स्ट्रीम भी कहते हैं, कि नॉर्थ फ्लोइंग रहता है और जो हमारा नॉर्थ पैसिफिक ओशियन है उसकी जो वेस्ट साइड है वहां का ये वार्म करंट कैरी करता है, ठीक है जी। तो बहुत इंपॉर्टेंट है इस तरीके से, इस तरीके जितने भी आपके करंट्स रहेंगे हम कोशिश करेंगे कि जो हमारी मैप सीरीज है उसमें आपके ये सारे करंट्स भी कवर किए जाएं, ताकि आपको एक कंसाइज डेटा वहां मिल जाए कि कौन-कौन से करंट्स आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं और वो आपको पढ़ने भी ज़रूरी हैं। तो बहुत ही सिंपल से क्वेश्चन थे आज के पांच। आई होप आप में से सभी ने ही फाइव आउट ऑफ फाइव स्कोर किया हो। सिंपल सी नॉलेज यहाँ पर अगर आपको होती इन टॉपिक से रिलेटेड या थोड़ी बहुत कॉमन सेंस भी लगाते तो बहुत इजीली यहाँ आप एटलीस्ट चार ऑप्शंस तो करेक्ट कर ही सकते थे, ठीक है जी।
जाने से पहले एक पीस ऑफ इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए, हमारे बैच 4 के कोर्सेज ऑलरेडी लॉन्च हो चुके हैं। एनरोलमेंट डेट यहाँ पर एक्सटेंड कर दी गई है सेवन्थ अगस्त तक। काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आई थी, उसी के चलते हमने ये रिक्वेस्ट कंसिडर की है। चार बैचेस कौन कौन से हैं? पहला है आपका पीसीएम बैच है जो कि जीएस के लिए है, फिर आपका Sociology Optional बैच है, then comes your PSIR optional, और फिर आपका ऐसे बैच है जो कि मेंस आंसर राइटिंग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लासेस इनकी शुरू कर हो चुकी हैं, ठीक है जी। आपको कोई भी नेसेसरी डिटेल्स चाहिए हो आप वेबसाइट पे जाके देखिए किस तरीके से इंस्टॉलमेंट प्लान्स हैं, सभी जा-, सभी डिटेल्स यहाँ पर प्रोवाइड की गई हैं। आपकी कोई भी क्वेरीज हैं आप हमें कॉल कीजिए, हम कोशिश करेंगे आपकी हर एक क्वेरी को यहाँ रिजॉल्व करने का, ठीक है जी। तो इसी तरीके से रेगुलरली अपने करंट अफेयर्स पढ़ते रहिए। डीएनडी का इनिशिएटिव चल रहा है, ठीक है जी। उसके अलावा हमारा 2 मिनट्स की सीरीज आपकी टोटली और पर्टिकुलरली prelims बेस्ड ही है। इतने सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स और टॉपिक्स वहाँ पर डिस्कस हो रहे हैं, उसे अच्छे से फॉलो कीजिए। हार्डली 10 से 15 मिनट के सारे लेक्चर होते हैं। कोशिश कीजिए कि आप जितनी भी नॉलेज हो सके, जितनी भी ये इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हैं वो पढ़ लें अच्छे से, रिवाइज कर लें अच्छे से और प्रीमिक्स के माध्यम से उसकी प्रैक्टिस भी कर सकें, ठीक है जी। So that will be all, all the very best and have a good night.